कोरोना संकट अभी पूरी तरह से चला नहीं है कि दूसरी महमारी की चेतावनी सामने आ रही है ये बिमारी कोई नई नहीं है लेकिन अगर नई रूप में आगे बड़ी तो पूरी दुनिया के लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है क्या है बिमारी और कितना है खत्रा हम आपको इस रिपोर्ट में पताने चा रहे हैं कोरोना संकट के बीच दुनिया पर बर्ट फ्लू का खत्रा मंड़ा रहा है इस बर्ट फ्लू वायरिस के कम से कम आठ स्ट्रेन पल रहे हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि अगर ये फैले तो अंजाम कुरोनम हमारी से भी ज्यादा बुरा होगा। रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में बड़े पैमाने पर व्यवसाइक चिकन फार्बिंग होने की वज़े से इन वाइरिस के फैलने का खत्रा बढ़ गया है। दगारजिन की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल दिसंबर में रूस के असत्रखान शहर के पास खेतों में एक लाग से ज्यादा मुर्गिया अचानक मर गई। जाज के बाद पता चला कि इसके पीछे घातक एवियन फ्लू का नया स्ट्रेन H5N8 था। ऐसे में इस महमारी को रोपने के लिए पोल्ट्री फार्म में 9 लाग से ज्यादा मुर्गियों को मारना पड़ा। एवियन फ्लू दुनिया में फैलने वाली एक और महमारी है और H5N8 सिर्फ उसका एक स्ट्रेन है। ये स्ट्रेन हाल के सालों में व्रिटन समेथ करीब 50 देशों में हजारों मुर्गियों, बतक और दूसरे पक्षियों की मौत का कारण बना। लेकिन असत्र खान की घटना इन सबसे अलग थी। क्योंकि मुर्गियों को मारने के बाद जब खेतों में काम करने वाले ठेट सो मजदूरों का चेक अप किया गया तो उनमें पांच महिलाई और दो पुरुषों में ये वीमारी पाई गई। ये पहली बार था जब H5N8 पक्षियों से मनुष्यों में फैला। रिपोर्ट के मुताबिक इस घटना को लेकर WHO को अलर्ज किया गया था लेकिन COVID-19 महमारी के कहर के कारण उस समय इस पर कम ध्यान दिया गया। हालाकि रूसी संके मुख्योग भोक्ता सलाकार अन्नप पकोवा ने टीवी पर चेताबी दीथी की संभावना है कि H5N8 जल्द ही इंसानों में भी फैल सकता है। उन्होंने इसकी वैक्सीन विकसित करने का काम फॉरन शुरू करने के लिए कहा था। बताया गया कि एवियन फ्लू के आठ या इससे ज्यादा प्रकार के जो सभी मनुष्यों को संक्रमित और मारने में सक्षम हैं। साथी संभावित रूप से कुरूना वाइरिस की तुल्ला में ज्यादा गंभीर है। इस पर ध्यान देना बेहर ज़रूरी है, हाला कि 2021 में इंसानों के H5N8 से संक्रमित होने की कोई और रिपोर्ट नहीं आई है। लेकिन पिछले हफते चीन से चिंता जनब खबर आई। जहाँ एक अन्य प्रकार की एवियन फ्लू को H5N6 के रूप पे पहचाना गया। नए नए स्ट्रेंट फैल रहे हैं। H5N6 ने 2014 में पहली बार पहचाने जाने के बाद से 48 लोगों को संक्रमित किया। ज्यादतर मामले पोल्टरी फार्मिंग में करने वाले लोगों से जुड़े हुए हैं। हाल के हफतों में सभी संक्रमित लोगों में से आधे से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। जो ये दर्शाता है कि H5N6 स्ट्रेंट रफतार पकड़ रहा है। साथ ही ये स्ट्रेंड का म्यूटेशन बेहत खतरनाग भी है। भारत की बात की जाए तो यहां भी बड़े पैमाने पर चिकन का कारोबार होता है। वक्त वक्त पर बर्ड फ्लू तबाही मचा चुका है। इसके लोगों में फैलने का खतरा भी लगातार पना ही रहता है। इसी तरह अब एवियन फ्लू आने वाले दिनों में हमारी का रूप ले सकता है। जिसे लेकर पहले ही अलोर्ट रहने की जरूरत है। आप न्यूस्तक को नए रूप में देख रहे हैं। न्यूस्तक का रंगरूप बदला है लेकिन घरोसा वही है। हमारी कोशिश है कि आपके लिए बहतर से बहतर कॉंटेंट पेश किया जाए। ताकि देश दुनिया की जरूरी खबरे सही और पूरी जानकारी के साथ आप तक पहुँच पाए। न्यूस्तक प्यूरू